गुड इवनिंग गाइस, मैं पूजा आप सभी का स्वागत करती हूँ ram ias में। तो कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप एकदम बढ़िया होंगे। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की जो क्लास है वो लिपि पर होने वाली है, यानी कि इस क्लास के अंतर्गत जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो लिपि के बारे में हम पढ़ेंगे। आ, इसके अंतर्गत जो है हम देवनागरी लिपि और खरोष्ठी लिपि, ब्राह्मी लिपि के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले हम आ, इसके आ, इस क्लास के यानी कि इस कोर्स के बारे में हम जान लेते हैं कि ये जो हमारा हिंदी साहित्य का कोर्स है, हिंदी साहित्य का जो कोर्स है ये तो N T A U G C N T A U G C NET के point of view से है। जब हमने इसके नेट jrf के सिलेबस के बारे में बात करी थी तो उसमें हमने देखा, देखा था कि जो आपका मतलब दो पेपर होते हैं, फर्स्ट तो आपका होता है जनरल स्टडीज से और जो सेकंड पेपर होता है वो आपका होता है सब्जेक्ट से। सब्जेक्ट का मतलब यहाँ पर ये है कि जो भी आप फॉर्म भरते टाइम पे जो भी आप सब्जेक्ट चूज करते हैं, यानी कि जो आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट रहता है तो वही आपको फॉर्म भरते टाइम पे आपको सेलेक्ट करना होता है। तो इन सब्जेक्ट में से आपका कोई भी सब्जेक्ट हो सकता है, हिंदी, ज्योग्राफी, इंग्लिश, यानी कि जितने भी आपके सब्जेक्ट होते हैं तो उन सब्जेक्ट में से आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, हो सकता है। तो उस सब्जेक्ट में जो आपका हिंदी साहित्य सब्जेक्ट होता है तो आ, हिंदी साहित्य पर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, हिंदी साहित्य पढ़ रहे हैं और हिंदी साहित्य के अंतर्गत जो आपके सिलेबस में दस यूनिट बताई गई हैं, यानी कि दस यूनिट से जो आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जो आपका पहला यूनिट होता है तो पहली यूनिट में जितने भी टॉपिक आते हैं तो उनके बारे में हमने देखा। और जो हमारी लास्ट क्लास थी तो उसमें हमने आ, हिंदी की संवैधानिक स्थिति के बारे में देखा था, साथ ही उसमें राजभाषा और राष्ट्रभाषा के बारे में देखा था। और उस पहली यूनिट के अंतर्गत ये हमारा जो है लास्ट लेक्चर है और यहाँ पर जो आज हम पढ़ने वाले हैं वो लिपि के बारे में पढ़ने वाले हैं। हमने सिलेबस जब डिस्कस किया था उसमें ये भी हमने बात करी थी कि जैसे जैसे आपका फर्स्ट यूनिट है, जैसे ये आपका ख़त्म हो जाएगा तो इस यूनिट से जितने भी आपके टॉपिक बनते हैं, जितने भी आपके क्वेश्चन आए हुए हैं इससे संबंधित, तो हम उनको सॉल्व करेंगे। तो ये लास्ट यूनिट, ये जो हमारा पहला यूनिट है उसमें आज का लास्ट लेक्चर है और कल जो है वो आपका सेवन पी एम पर लाइव टेस्ट होगा हिंदी का। जो भी आपके प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं तो आ, वो आपके आ, जो है प्रश्न उसमें रहेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम लिपि के बारे में देखते हैं तो हम देखते हैं आ, कि आ, लिपि क्या है और उसके कैसे पढ़ा जाता है, इसकी लिखावट कैसी है और इसे कैसे बोला जाता है, तो इसके बारे में सबसे पहले हमें जानना है। देखिए, अगर हम यहाँ पर लिपि की बात करते हैं तो लिपि जो है वो लिखावट भाषा की सभी ध्वनियों के लिए निर्धारित प्रतीक चिन्हों को जो है हम लिपि कहते हैं। और यहाँ पर जैसे कुछ जैसे कामता प्रसाद गुरु के अनुसार हम देखें तो लिपि जो है वो लिखित भाषा में मूल ध्वनियों के लिए जो चिन्ह मान लिए जाते हैं, जो चिन्ह हम मानते हैं लिखित भाषा में से, तो वे क्या कहलाते हैं, वे वर्ण कहलाते हैं। पर जिस रूप में हम लिखते हैं उसे कहते हैं लिपि। देखिए, जैसे हम कोई भी भाषा है या फिर हम रोमन लिपि में लिखें या फिर हम देवनागरी लिपि में लिखें, देवनागरी लिपि में जैसे हम का खा ये सब जो हम लिखते हैं, ये जो है देवनागरी लिपि में और रोमन लिपि में है, जैसे हम ए बी सी डी जो भी हम लिखते हैं तो ये जो है ये रोमन लिपि में। तो यहाँ पर कामता प्रसाद गुरु मानते हैं कि लिखित भाषा में मूल ध्वनियों के लिए जो चिन्ह मान लिए जाते हैं वो वो क्या कहलाते हैं, वे वर्ण कहलाते हैं। पर जिस रूप में हम लिखते हैं उन्हें वो क्या कहलाते हैं, वो लिपि कहते हैं उनको। भारत में प्राचीन समय में जो है तीन लिपियां मुख्य रूप से मानी गई हैं। तीन तीन लिपियां जो है वो प्रसिद्ध थी। पहली जो है सिंधु घाटी की लिपि, और सेकंड जो है खरोष्ठी लिपि, और थर्ड जो है वो क्या है, वो ब्राह्मी लिपि। देखिए, सबसे पहले अगर हम यहाँ पर सिंधु घाटी लिपि की बात करते हैं तो सिंधु घाटी लिपि जो है वो आ, कुछ चित्राक्षर थी और कुछ जो है वो ध्वन्याक्षर ध्वन्याक्षर थी। कुछ जो है चित्राक्षर थी और कुछ जो है वो ध्वन्याक्षर थी। इसके प्राचीनतम नमूने जो है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से प्राप्त होते हैं। और ये जो हड़प्पा है और मोहनजोदड़ो है तो इसके बारे में सभी को पता होगा। ये जो है हम जब एंशिएंट हिस्ट्री की बात करते हैं, एंशिएंट हिस्ट्री जब आ, पढ़ते हैं हम, तो वहाँ पर इसका जो है आ, इसके बारे में डिस्कस किया जाता है। तो यहाँ पर जो है सिंधु घाटी लिपि के अंतर्गत जो हम देख रहे हैं तो सिंधु सिंधु घाटी की लिपि जो है वो क्या है, कुछ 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 जो है इसमें चित्राक्षर लिपि है और कुछ जो है इसमें ध्वन्याक्षर लिपि जो है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं सिंधु घाटी लिपि के बारे में। तो जो सिंधु घाटी लिपि है तो सिंधु घाटी लिपि की ध्वनि चिन्ह संख्या को लेकर के विद्वान मतलब अलग अलग तरीके से मानते हैं इसको। जो यहाँ पर हंटर हैं तो हंटर के अनुसार अगर हम देखें तो इसकी जो संख्या है वो दो सौ तिरपन बताई गई है। लैंडन के अनुसार जो है 228 मानते हैं और गैट तथा स्मिथ के अनुसार जो इनकी संख्या है वो तीन सौ छियानवे मानी गई है। विभिन्न प्राचीन भारतीय लिपियों का उल्लेख जो है वो बौद्ध ग्रंथ ललित विस्तर में मिलता है। इस ग्रंथ में जो है अशोक के समय की लिपि का नाम जो है ब्राह्मी लिपि बताया गया है। जो अशोक के समय की जो लिपि है उसका नाम जो है वो ब्राह्मी लिपि बताया गया है। अब जो हम बात करते हैं निस्सोड़ विकार्डम के अनुसार हम अगर देखते हैं तो नित्य सोड़ विकर्णम के भाष्य सेतुबंध में जो है वो भास्करा भास्करानंद ने जो ब्राह्मी लिपि है तो ब्राह्मी लिपि का नाम जो है वो नागर यानी कि नागरी लिपि माना है। किसने? ये नाम जो है ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है कि लिपि के अंतर्गत जो चीज़ें हैं वो यहाँ पर आपको ज़रूर फोकस करना है क्योंकि यहाँ से एक दो क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। अब जो है बूलर के अनुसार अगर हम देखें तो बूलर के अनुसार जो है भारतीयों ने सभी लिपि के आधार पर 500 ईसा पूर्व के लगभग ब्राह्मी लिपि का निर्माण किया था। और ये जो आ, मतलब लिपि है इसमें से आ, इसके अनुसार जो है ब्राह्मी लिपि आ, में ग्यारह अक्षर थे और इन ग्यारह अक्षरों में से जो नौ नौ अक्षर थे वो स्वर थे और बत्तीस अक्षर जो थे वो क्या थे, वो व्यंजन थे। आगे हम बात करें कनिंघम के अनुसार अगर देखें तो कनिंघम के अनुसार जो है आर्यों ने किसी प्राचीन चित्रालिपि के आधार पर ब्राह्मी लिपि बनाई है। एडमर्ड थॉमस के अनुसार अगर देखें तो ब्राह्मी लिपि का निर्माण जो है वो द्रविड़ों ने किया है, तो ये भी यहाँ पर याद रखना है, आ सकता है एग्जाम में। ब्राह्मी लिपि के प्राचीनतम नमूने जो हैं पिपराला के स्तूप यानी कि बस्ती और बड़े गांव अजमेर से प्राप्त हुए हैं। तो ये जो हमने बात करी वो ब्राह्मी लिपि के बारे में। अब हम देखते हैं लिपि के आचार्य डॉक्टर राजवली पांडे क्या कहते हैं, इनका मत क्या है। तो लिपि के आचार्य जो है वो राजवली पांडे का मत है कि जो ब्राह्मी लिपि है तो इसका आविष्कार जो है ब्रह्म या फिर वेद की रक्षा के लिए हुआ था। ये कौन मानते हैं? ये राजवली पांडे मानते हैं, तो ये भी एग्जाम में आ सकता है। खरोष्ठी लिपि के अगर हम प्रचलन की बात करें तो इसका प्रचलन जो है वो उत्तर पश्चिम में एक हज़ार वर्ष पहले हुआ था, सॉरी एक एक हज़ार वर्ष तक हुआ था। और इसके जो प्राचीनतम साक्ष्य या फिर हम कहें प्राचीनतम नमूने जो हैं वो हमें शहबाजगढ़ी और मानसेरा के मानसेरा में अशोक के अभिलेख से हमें प्राप्त होते हैं। अरमाइक लिपि से जो है खरोष्ठी लिपि की उत्पत्ति हुई है। प्राचीन भारत में खरोष्ठी लिपि जो है वो दाईं ओर से बाईं ओर के बाईं ओर की तरफ लिखी जाती थी। दाईं ओर से बाईं ओर का यहाँ पर तात्पर्य है यानी कि ये जो है ये ऐसे इस तरह से लिखी जाती थी, ऐसे ये लिखी जाती थी, यानी कि इस तरफ से जो है ये दाईं ओर से बाईं ओर की तरफ लिखी जाती थी। ब्राह्मी लिपि का नाम जो है कुछ लोग ब्रह्मा के रूप में जानते हैं और कुछ लोग जो हैं ब्रह्म नामक आचार्य के नाम से कुछ लोग ब्राह्मणों द्वारा निर्मित होने के कारण इसे बताते हैं। तो ये जो हमने देखा ब्राह्मी लिपि के बारे में, अब जो है हम देखते हैं ब्राह्मी लिपि के कुछ यानी कि तीन रूपों में हम इसको देखते हैं। जो ब्राह्मी लिपि है इसका जो विकास है, विकास की दृष्टि से हम तीन भागों में इसको विभाजित करते हैं।
पहला जो है प्रागैतिहासिक काल और सेकंड जो है वैदिक काल से जो सेकंड जो है वो बौद्ध काल और थर्ड जो है वो क्या है, वो गुप्त काल। ये जो प्राग सॉरी प्राग ऐतिहासिक काल जो है ये वैदिक काल से छठी शताब्दी ईसा पूर्व तक इसे माना गया है। और बौद्ध काल जो है जब ब्राह्मी लिपि गोल आकार लेने लगी थी तो ये जो टाइम पीरियड है वो बौद्ध काल माना गया है। और गुप्त काल जो है वो जिसके बाद ब्राह्मी आधुनिक लिपि में विकसित हुई थी तो वो क्या है, वो गुप्त काल माना गया था। अब जो है हम गुप्त काल की अगर बात करते हैं तो गुप्त काल के आरंभ में जो है ब्राह्मी लिपि के दो भेद माने गए हैं। अभी जो हमने देखा कि ये जो लिपि है तो विकास की दृष्टि से हम देखते हैं कि इन्हें तीन भागों में डिवाइड किया गया है। तीन भागों में हम इसको देखते हैं। एक तो हो गया प्रागैतिहासिक काल और सेकंड जो हो गया बौद्ध काल और थर्ड जो हो गया वो गुप्त काल। अब हम यहाँ पर गुप्त काल की बात करते हैं तो गुप्त काल को जो है वो दो रूपों में, दो भागों में इसे आधुनिक लिपि में इसे डिवाइड किया गया है। तो दो भाग वो कौन-कौन से हैं, जैसे दक्षिणी और उत्तरी। दक्षिणी और उत्तरी, दक्षिणी शैली में कौन-कौन से राज्य आते हैं और उत्तरी शैली में अगर हम बात करें तो दक्षिणी का मतलब यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि दक्षिणी है अगर, तो यहाँ पर हो सकता है वो जो आपके दक्षिण भारत के जो राज्य आते हैं तो उनमें से होगा। तो दक्षिणी शैली में जो है जैसे आपका तेलुगु, कन्नड़, तमिल लिपि का विकास जो है वो दक्षिणी शैली में हुआ है। और जो आपकी गुप्त शैली है, सॉरी उत्तरी शैली जो है वो आपका गुप्त लिपि या सिद्ध, सिद्ध मातृका या फिर कुटिल लिपि में। इसके अंतर्गत जो है दो जैसे दो लिपियां आती हैं। पहला जो है वो देवनागरी लिपि, इसका जो टाइम पीरियड है वो नौवीं शताब्दी, और जो सेकंड है वो शारदा लिपि और इसका जो टाइम पीरियड है वो है दसवीं शताब्दी। तो ये जो हमने देखा ये लिपि के बारे में देखा। देखिए ये जो सिद्ध मातृका है इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सिद्ध मातृक लिपि जो है, सिद्ध मातृक लिपि को डॉक्टर बूलर जो है, हम इनके बारे में देखा कि डॉक्टर बूलर जो है ये न्यूनकोणी लिपि नाम देते हैं इसको। सिद्ध मातृक लिपि को जो है ये क्या कहते हैं, ये न्यून सॉरी न्यून कोड़ी लिपि मानते हैं। और यही लिपि जो है ये कालांतर में कुटिल लिपि, कुटिल लिपि के रूप में जानी गई है। तो ये जो है हम, हमने ब्राह्मी लिपि के अंतर्गत यानी कि गुप्त काल की जो लिपि थी तो उसमें हमने देखा। अब जो हम देखते हैं देवनागरी लिपि के बारे में। देवनागरी लिपि के बारे में हम अभी जो है हमने लिपियों के बारे में समझा कि इसके अंतर्गत हम कौन-कौन सी लिपि पढ़ेंगे। अब जो है हम देखते हैं देवनागरी लिपि के बारे में। तो आ देवनागरी लिपि जो है इसका विकास जो है इसका प्रयोग जो है सबसे पहले गुजरात के जो राजा थे गुजरात के राजा जय भट्ट हुआ करते थे। तो ये सातवीं आठवीं शताब्दी में इसका एक मतलब इसका प्रयोग करते हैं। और मुद्रण के लिए जो है देवनागरी लिपि टाइप सबसे पहले यूरोप में हुआ था, यूरोप में बने थे। चाइना विल्किस जो है सोलह सौ सड़सठ ईस्वी में देवनागरी में प्रकाशित होने होने वाली जो प्रथम पुस्तक मानी जाती है, प्रथम पुस्तक थी। अब जो हम देखते हैं देवनागरी लिपि की विशेषताओं के बारे में, ये जो यहाँ पर विशेषताएं हैं ये यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाती हैं और ये भी आपको याद रखना है। देवनागरी लिपि का जो सर्वप्रथम प्रयोग है वो गुजरात के राजा जय भट्ट जो हैं, जय भट्ट के एक शिलालेख में हुआ था। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर महत्वपूर्ण हो जाती है। अब जो हम देखते हैं देवनागरी लिपि की विशेषताओं के बारे में, देवनागरी लिपि की विशेषताएं क्या होती हैं? इसके लिए ध्वनि चिन्ह संस्कृत व्याकरण के अनुसार वैज्ञानिक रूप से इस प्रकार वर्गीकृत किए जाते हैं कि एक स्थान विशेष से उच्चारित होने वाले अक्षर एक ही वर्ग में सम्मिलित हैं। और जैसे हम उदाहरण में देखते हैं कि मनुष्य के मुख विवर में से ध्वनियों के उच्चारण में सहायक होने वाले स्थानों का जैसे वैज्ञानिक विवेचन में किया जाए तो उसका क्रम जो है कुछ इस प्रकार से हो जाता है। जैसे कंठ, यहाँ पर जो है ये कंठ से लिखा है तो यहाँ पर कंठ, कंठ, तालु और मूर्धन, दंत, ओष्ठ, नासिका के बारे में हम देखेंगे। इसके बारे में जो है हमने थोड़ी चर्चा करी थी। यहाँ पर जो है कंठ, ओष्ठ, तालु, ये जो सारी चीज़ें हैं जब हम हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम डिटेल से देखेंगे इनको। तो कंठ के अंतर्गत हम देखते हैं कि जैसे कंठ के अंतर्गत जो का वर्ग आता है आपका, का वर्ग आता है, का वर्ग, और तालु के अंतर्गत जो आपका चा वर्ग आता है, मूर्धा के अंतर्गत जो आपका टा वर्ग आता है, दंत के अंतर्गत जो आपका ता वर्ग आता है, और ओष्ठ में आपका जो है पा वर्ग आता है, पा वर्ग आता है। तो ये हमने आ, देखा था उसमें कि कंठ के अंतर्गत जैसे का, खा, गा, घा, अंगा, ये जो आपके पांच व्यंजन वर्ण हैं तो ये आपके आते हैं कंठ के अंतर्गत। तालु में जो है आपका आता है चा, छा, जा, झा, यहाँ ये आपका तालु के अंतर्गत आते हैं। और मूर्धन्य के अंतर, मूर्धा के अंतर्गत जो है टा, ठा, डा, ढा, अड़ा, ये जो है आपके मूर्धा के अंदर अंतर्गत आते हैं। और दंत के अंतर्गत ता, था, दा, धा, ना, ये जो है आपके दंत के अंतर्गत आते हैं। और ओष्ठ, ओष्ठ में जो है आपका पा, फा, बा, भा, मा, ये जो है आपके ओष्ठ के अंतर्गत आते हैं। तो इसके बारे में जो है हमने चर्चा करी थी, आ, शायद पहला या सेकंड लेक्चर था तो उसमें हमने इसके बारे में बात करी थी। और जब आ, इसके आ, मतलब आ, यहाँ पर जो है, यहाँ पर आ, इतना डिटेल में आ, नहीं पूछा जाता है, तो थोड़ी थोड़ी इसमें चीज़ें दी हुई हैं।
जब हम हिंदी व्याकरण की बात करेंगे, हिंदी व्याकरण पढ़ेंगे तो वहाँ पर जो है ये सारी चीज़ें जितनी भी हैं तो वो हम वहाँ पर डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ पर जो हम पढ़ रहे हैं वो नेट jrf के point of view से, यानी कि नेट में आपकी क्या क्या चीज़ें, net jrf में क्या क्या चीज़ें आपकी पूछी जा सकती हैं और क्या क्या आपको इम्पोर्टेंट है, क्या क्या चीज़ें उसके बारे में हम यहाँ पर देख रहे हैं। अब जो है हम देवनागरी लिपि की सीमाओं के बारे में बात करने वाले हैं। इसकी सीमाएं क्या हैं देवनागरी लिपि की, तो इसके अक्षरों की बनावट बड़ी जटिल बताई गई है। ये जो देवनागरी लिपि है इसके जो अक्षरों की बनावट है वो बहुत ही कठिन बताई गई है। इन अक्षरों को जो है लिखना और सीखना सिखाना बहुत कठिन, यानी कि परिश्रम का यहाँ पर काम बताया गया है। और यहाँ पर ऐसा भी कहा गया है कि जो छोटे बच्चे हैं तो छोटे बच्चे के मस्तिष्क पर इससे बहुत बड़ा बोझ पड़ता है, यानी कि बहुत बड़ा मतलब यहाँ पर कठिनाई होती है छोटे बच्चों को जब इसका उच्चारण करते हैं तो बहुत बड़ी इसको उच्चारित करते टाइम पे बहुत बड़ी कठिनाई होती है बच्चों को। कुछ भाषा वैज्ञानिक कुछ इस प्रकार भी मानते हैं कि इसकी जो वर्णमाला है वो बहुत लंबी है, अर्थात हम कह सकते हैं कि इसके अक्षरों की संख्या जो है वो अधिक है, स्वरों की मात्राओं, आधे अक्षरों, द्वैत अक्षरों तथा विभिन्न अक्षरों के नीचे अथवा ऊपर लगने वाले चिन्हों चिन्हों की संख्या इससे अलग बताई गई है। और इतनी बड़ी वर्णमाला को स्मरण करना, बोलना, समझाना और ठीक ठीक प्रयोग करना एक सामान्य विद्यार्थी के लिए तो कठिन है ही, लेकिन साथ में मुद्रण यानी कि छपाई करने में और टंकण यानी कि टाइप करने के लिए भी बहुत कठिन बताई गई है। ये जो है हमने देवनागरी लिपि की जो है सीमाओं के बारे में देखा। साथ ही हम यहाँ पर कुछ चीज़ें और देखते हैं कि ये जो देवनागरी लिपि की सीमाएं हैं तो व्यवहारिक स्तर पर अगर हम इसे प्रयोग करते हैं, कैसे प्रयोग करते हैं, इसे हम कैसे बोलते हैं, इसका कैसा उच्चारण करते हैं, तो यहाँ पर अगर हम व्यवहारिक रूप से व्यवहारिक स्तर पर देवनागरी लिपि की बात करते हैं तो देवनागरी लिपि के लिए अनेक अक्षर आवश्यक बताए गए हैं। जैसे उन्हें हटा करके जो है हम अक्षरमाला की संख्या को कम करने के लिए सुझाव देते हैं। जैसे हम देखते हैं कुछ विद्वान जो हैं वो कहते हैं कि सभी स्वरों का केवल आ के साथ उसकी मात्राएं लगाकर काम चलाया जा सकता है। आ के साथ कैसे, जैसे हम ऐसे पढ़ते हैं ना, छोटा आ बड़ा आ, ऐसे करके, छोटा आ बड़ा छोटी, ऐसे करके जो है, सॉरी छोटी बड़ी छोटा ऊ, ऐसे करके जो हम पढ़ते हैं ना स्वर, तो यहाँ पर कुछ विद्वान ये मानते हैं कि ये जो आ, आ है तो केवल आ के साथ उनकी मात्राएं लगा करके हम जो है काम चला सकते हैं, काम कर सकते हैं, उनका उच्चारण कर सकते हैं। छोटा आ के अनुसार, छोटा आ में कैसे मात्राएं लगा करके, जैसे ये तो छोटा आ हो गया।
अब जो है छोटी ई जैसे हम देखते हैं छोटी ई जैसे हमें लिखना है, ये तो जैसे आपका बड़ा हो गया। अब छोटी ई अगर हम लिखते हैं तो हम इस प्रकार से लिख लिख सकते हैं। बड़ी ई अगर हमें लिखना है तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। छोटा ऊ अगर हमें लिखना है तो हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। बड़ा ऊ वहीं लिखना है तो हम इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो कुछ जो भाषा वैज्ञानिक हैं वो इस प्रकार से मानते हैं कि छोटा आ के साथ उनकी मात्राएं लगा करके हम काम चला सकते हैं। जैसे छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ए, आई, ओ और आओ, ये जो है इसकी आवश्यकता नहीं है और हम जो है इनका प्रयोग इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से हम कर सकते हैं। और कुछ भाषा वैज्ञानिक जो है वो ये भी मानते हैं कि मात्राओं की व्यवस्था में भी वैज्ञानिकता खोजते हैं ये, और ये कहते हैं कि कुछ मात्राएं जो है बाईं ओर और कुछ मात्राएं जो है दाईं ओर क्यों लगती हैं। इसी प्रकार कुछ मात्राएं अक्षरों के नीचे और कुछ मात्राएं जो हैं वो अक्षरों के ऊपर लगाई जाती हैं, यह भी अवैज्ञानिक है, ऐसा भी कुछ भाषा वैज्ञानिक मानते हैं। अब जो है देवनागरी में कई आवश्यक सॉरी कई जो है ऐसे वर्ण प्रयोग किए जाते हैं वो मतलब ज़रूरी नहीं है, अनावश्यक हैं। जैसे हम देवनागरी लिपि में पढ़ते हैं ये, जैसे ये ली और सा आदि, ये जो वर्ण पढ़ते हैं तो इन वर्णों का मूल उच्चारण जो है अब जो है विस्मृत हो चुका है। अब जो है इनका उच्चारण कुछ इस प्रकार से किया जाता है, जैसे री और सॉरी री में जो है ये जैसे ता ता सॉरी जैसे सा और सा, तो यहाँ पर जो है हमें कोई अंतर नहीं, सा और सा में जैसे हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें कोई अंतर नहीं मिलता है। और जैसे हम आ, ये री री और इसमें आ, हम आ, इसमें देखते हैं तो हमें कोई अच्छा आ, कोई अंतर जो है नहीं हमें मिलता है। तो इन वर्णों की अनावश्यकता को यहाँ पर आ, बताया गया है। कई वर्ण जो है लेखन में प्रायः एक जैसे प्रतीत होते हैं। जैसे कई वर्ण जो हैं हम जब लिखते हैं तो एक एक जैसे हमें प्रतीत होते हैं। ऐसी स्थिति में कई बार क्या होता है कि हम वहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं, हम वहाँ पर भ्रम में हो जाते हैं कि हम इसका जो उच्चारण है वो कैसे करें। यहाँ पर हम ऐसा भी सोचते हैं कि इसमें क्या लिखा होगा। जैसे उन वर्णों में से जैसे हम देखते हैं खा, खा को अगर हम खा को अगर हम इस प्रकार से नहीं लिख, लिखते हैं तो हम भ्रम में हो जाते हैं, हमें भ्रम हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता है कि या तो फिर ये रा होगा या तो फिर ये वा होगा या फिर रा और वा ये अलग अलग चीज़ें होगी। तो ऐसा हम यहाँ पर कंफ्यूजन में हो जाते हैं। तो यहाँ पर आ, कहा गया है कि कई वर्ण जो हैं ऐसे भी होते हैं कि वहाँ पर हम हमें भ्रम होने लगता है। उदाहरण के लिए जैसे खा खा में जो है रा और वा होने की हमें संभावना रहती है आ, या सॉरी रा और वा होने का हमें यहाँ पर खतरा रहता है। वहीं जैसे हम धा में देखें तो धा में हम देखते हैं कि अगर धा में अगर हम इस प्रकार से नहीं लिखते हैं, ये जो डंडा है तो अगर ऐसे हो जाता है तो हम वहाँ पर भ्रम में हो जाते हैं, हम कंफ्यूजन में हो जाते हैं कि या तो फिर यहाँ पर धा होगा या तो फिर यहाँ पर घा हो सकता है। वहीं हम माँ की बात करते हैं तो माँ में भी ऐसे हो, होता है, माँ और भा में, माँ और भा में भी ऐसे ही होता है। हम ये सोचते हैं या तो ये माँ होगा या फिर भा होगा। तो इस प्रकार से जो है हम आ, कुछ वर्ण ऐसे होते हैं कि वहाँ पर हमें भ्रम हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता है। और यहाँ पर अनुस्वार और अनुनासिक की बात करें तो अनुस्वार और अनुनासिक के प्रयोग को लेकर भी भ्रम की स्थिति हो जाती है लगातार। जैसे देखते हैं प्रत्येक जो नासिक व्यंजन होते हैं तो प्रत्येक नासिक व्यंजन के लिए अनुस्वार का प्रयोग करने का फैशन भी चल रहा है। जैसे संबंध संबंध में अब क्या है कि संबंध जो है हम इस प्रकार से भी यहाँ पर हम देख लेते हैं कि संबंध जो है हम लिखते हैं तो इस प्रकार से भी लिखते हैं, संबंध इस प्रकार से भी लिखते हैं। और कभी-कभी जो है हम संबंध को इस प्रकार से भी लिख देते हैं, इस प्रकार से भी लिखते हैं। जैसे कंचन को जो है, कंचन को जो है हम इस प्रकार से लिखते हैं, कंचन। वहीं गंगा को जो है, गंगा को जो है हम कुछ इस प्रकार से लिखते हैं, कुछ इस प्रकार से लिखते हैं। वहीं जैसे गंभीर की बात करें, गंभीर की बात करें तो गंभीर को जो है आ, हम इस प्रकार से लिखते हैं। तो यहाँ पर जो है अनुस्वार और अनुनासिक जो ध्वनियाँ होती हैं तो अनुस्वार और अनुनासिक के प्रयोग को लेकर भी हम आ, कई बार भ्रम की स्थिति में या फिर हम कहें कंफ्यूजन की स्थिति में पड़ जाते हैं। जैसे जो प्रत्येक नासिक व्यंजन के लिए अनुस्वार का प्रयोग जैसे हम इस प्रकार से बताया कि इस प्रकार से भी होता है, तो हम यहाँ पर ये सोचते हैं या फिर इसके ऊपर बिंदी लगेगी या फिर इसको इस तरह से लिखा जाएगा या फिर इसको इस तरह से लिखा जाएगा, तो इस तरह की जो है इस तरह का हमें भ्रम होता है। अब जो हम आगे देखते हैं देवनागरी लिपि के मानकीकरण के बारे में। देवनागरी लिपि के मानकीकरण के बारे में। अब अगर हम यहाँ पर देवनागरी लिपि के मानकीकरण की बात करते हैं तो स्वाधीनता आंदोलन में जो है हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया था। हिंदी को जो है राष्ट्रभाषा का दर्जा प्राप्त होने के साथ साथ देवना देवनागरी लिपि जो है देवनागरी लिपि के मानकीकरण का जो सवाल उठना शुरू हुआ था, इस संबंध में कई जो है वैयक्तिक और संस्थागत प्रयास भी किए गए हैं। ये जो है हम राष्ट्रभाषा, राजभाषा और हिंदी की संवैधानिक स्थिति है तो उसमें हमने ये डिस्कस किया है कि इसका मतलब देवनागरी लिपि जो है वो कब से इसका विकास हुआ, इसके बारे में जो है, है हमने बात करी थी। तो यहाँ पर जो है स्वाधीनता आंदोलन में हिंदी को राष्ट्रभाषा का दर्जा प्राप्त होने के साथ साथ जो है वो देवनागरी लिपि के मानकीकरण का भी सवाल जो है वो उठने लगा था। इस संबंध में जो है कई व्यक्तिक और संस्थागत प्रयास भी किए गए हैं और वो जो व्यक्तिक और संस्थागत प्रयास किए गए हैं तो सबसे पहला जो यहाँ पर प्रयास हमें देखने को मिलता है व्यक्तिक के अंतर्गत। व्यक्तिक में जो हमें सबसे पहला प्रयास मिलता है, सबसे पहला प्रयास ये था कि संभवतः बाल गंगाधर जो तिलक है, तो बाल गंगाधर तिलक ने इनका जो पहला प्रयास है तो किया था, बाल गंगाधर तिलक ने किया था। इन्होंने अपने पत्र जो है केसरी के लिए एक फॉन्ट तैयार किया था जिसमें तिलक फॉन्ट के रूप में प्रसिद्धि इसको मिली थी। इस फॉन्ट में जो है अनावश्यक संकेतों को काट छांट करके आ, मतलब इसे काट छांट कर आ, इसका जो है आ, वो किया गया और पूरी जो है वो देवनागरी के लिए 190 जो टाइप है 190 टाइपों को फॉन्ट के सामने लाया गया। अब वही बीसवीं शताब्दी के आरंभ में ही जस्टिस शारदाचरण मित्र ने भी लिपि विस्तार का निर्माण करते हैं। लिपि विस्तार का जो है वो निर्माण करते हैं। इसका जो उद्देश्य है, इसका उद्देश्य सभी भारतीय भाषाओं के लिए एक लिपि का निर्माण करना था। ये जो इसका निर्माण करते हैं बीसवीं शताब्दी में, और देवनागरी लिपि में वे ऐसे सुधार करने के पक्ष में रहते हैं, ऐसे सुधार करने की कोशिश करवाते हैं जैसे अन्य जो भारतीय भाषाएं हैं तो अन्य भारतीय भाषाओं के साथ सारे संकेत इस लिपि में समाहित हो जाए। ये जो हमारी देवनागरी लिपि है तो जितनी भी आप जितनी भी भाषाएं हैं तो उन भाषाओं में ये समाहित हो जाए, उन भाषाओं में ये इकट्ठा हो जाए। वही जो है बीसवीं शताब्दी के आरंभ में ही सावरकर बंधु जो हैं, ये जब हम हिंदी साहित्य पढ़ेंगे तो वहाँ पर जो है हम बात करेंगे हिंदी साहित्य ऑप्शनल में या फिर हम अभी जब आगे देखेंगे तो ये जो सावरकर बंधु हैं तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो 20वीं शताब्दी के आरंभ में जो है सावरकर बंधुओं ने स्वरों के लिए आ की बारह खड़ी तैयार की और इसमें सारे स्वरों को आ से ही मात्रा जोड़कर लिखा जाता था। जैसे हमने देखा छोटी ई छोटी ई, बड़ी बड़ी ई, छोटी ई और ए, आई, उ और बड़ा उ। तो इस प्रकार से इनका जो प्रयोग है किया जाता था। ये प्रयोग जो है महाराष्ट्र में काफ़ी प्रचलित हुआ था। महात्मा गांधी ने भी अपने पत्र जो है हरिजन सेवक में, हरिजन सेवक में इस शैली का प्रयोग करते हैं। तो ये जो है हमारी क्लास देवनागरी लिपि इसके अंतर्गत हमने देखा लिपियों के अंतर्गत देवनागरी लिपि जो है, खरोष्ठी लिपि और ब्राम्ही लिपि, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने देखा। तो जो आपकी पहली यूनिट है, हमने सिलेबस में देखा था कि जो आपके सिलेबस में पहली यूनिट है, पहली यूनिट के अंतर्गत जो जो आपके टॉपिक आते हैं तो वो जो है आज समाप्त होते हैं और इस, इन टॉपिक में से जो भी आपके प्रश्न बनते हैं, जो भी आपके प्रीवियस ईयर में प्रश्न आए हुए हैं, तो उनको हम कल सॉल्व करेंगे। तो जो हमारी एमसीक्यू की क्लास होगी, यानी कि हिंदी से जो आपके प्रश्न होंगे, तो उनको कल जो है सेवन पी एम पर हम लाइव लेंगे। तो चलिए आज का जो लेक्चर है वो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। सभी को बाय बाय, थैंक यू.